Subscribe कीजिए Edunara World को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट जॉब रिलेटेड NOTIFICATION के लिए सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh public service commission के द्वारा जो एडवर्टीज़मेंट निकाली गई है कि जेई, जेई नहीं सॉरी एई आपकी SDO Assistant Engineer Civil की 24 पोस्टें भरी जाएगी। तो आज हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। आप देख सकते हैं पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट पीडब्ल्यूडी आपकी असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की 24 पोस्टें भर रहा है, है ना, जिसमें आपकी हम पूरा डिटेल डिस्कशन करेंगे। ये एडवर्टीज़मेंट आपकी आज निकली हुई है 9/12/2020 को और एडवर्टीज़मेंट नंबर है ग्यारह स्लैश बारह दो हज़ार बीस। क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन है 5/1, यानी कि आप 5 जनवरी 2021 तक इस जो है एप्लीकेशन फॉर्म को भर सकते हैं। और क्लोजिंग डेट ऑफ फ़ी आपकी 5/1/2021 ऑनलाइन, ऑनलाइन फ़ी है और आपकी सेम उसी दिन 12 बजे तक आपकी लास्ट डेट है दोस्तों। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा मौका है एक बार फिर से सिविल, जितने भी civil engineers out there, those are not, those are not in government jobs और those are preparing, उनके लिए काफ़ी अच्छा मौका है एक SDO बनने का, sub divisional officer, assistant engineer बनने का उनको काफ़ी अच्छा मौका है। तो आगे हम इसको डिस्कस करते हैं। Online recruitment applications are invited for the desi-, uh, desirous and eligible candidates for recruitment of 24, यानी कि 24 SDO की पोस्टें भरी भरी जा रही है, ठीक है। उसमें से हम देखेंगे यहाँ पे, देखो उसमें से आपकी 9 पोस्टें जो है इसमें किसकी है, 9 पोस्टें जनरल की है। जनरल की कितनी पोस्टें है दोस्तों, 9 पोस्टें। और इकोनॉम-, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की इसमें इस बार थोड़ी कम पोस्टें है, दो, दो, दो पोस्टें इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की है। वैसे तो कहा जाता है कि ten percent quota, ten percent, ten percent E W S का रहता है इसमें, तो 24 का 10% कितना हुआ, 24 गुणा ten divide by hundred, zero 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 two point, two point four, two point four है अप्रोक्सीमेटली। हाँ, 2 पोस्टें ही आपकी क्या है ई डब्ल्यू एस की है, ठीक है, उस हिसाब से किया हुआ इन्होंने। तो आपकी E W, E W S की पोस्ट है आपकी कितनी है, 2। उसके बाद है दोस्तों S C, S C of H P है 3, ई डब्ल्यू एस जो मैंने आपको बताई 2, और उसके बाद है हमारे पास O B C other backward classes की पोस्ट है इसमें 2, और हमारे पास जो जनरल की पोस्ट है इसमें कितनी है, 9। असिस्टेंट इंजीनियर पीडब्ल्यूडी, तो बहुत ही सुनहरा मौका दोस्तों आपके लिए असिस्टेंट इंजीनियर बनने का। आप प्रिपरेशन कर रहे हो, अभी भी आपके पास मौका, अभी भी आप प्रिपरेशन कर सकते हो, क्योंकि अभी 1 या 2 महीने का, वैसे तो H, HPPSC उतना टाइम नहीं लगाता जितना आपका HPSSC लगाता है। ये एकदम आज एडवर्टाइजमेंट निकला है तो आप समझिए 1-2 महीने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम हो जाएगा आपका। तो असिस्टेंट इंजीनियर आगे इसमें डिस्कस करते हैं क्या लिखा हुआ है।
उसके बाद है दोस्तों जनरल एक्स सर्विसमैन की बहुत अच्छी बात है कि इसमें इस बार एक्स सर्विसमैन को भी काफ़ी अच्छा मौका दिया गया है। छः पोस्ट एक्स सर्विसमैन की, S C ex serviceman of H P एक पोस्ट और O B C ex serviceman of H P एक पोस्ट, और assistant engineer civil class one gazetted officer ये होते हैं, आप सब, सबको पता ही है। पहले कुछ तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें फिक्स्ड एमोलमेंट्स मिलता है आपको वेतन सताईस हज़ार सात सौ पचास रुपये दोस्तों। उसके बाद prescribed in recruitment and promotion rules in department of public works of H P P double D जो डिपार्टमेंट है, through O R L online recruitment applications which shall be available on the commission website. तो दोस्तों ये हमारे पास एडवर्टीज़मेंट निकली हुई है आज, आ, क्या कहते हैं आपको, Himachal Pradesh public service commission के द्वारा, देखिए नौ बारह दो हज़ार बीस को। और एक इसमें थोड़ा चेंजिंग देखने को मिल रही है कि Himachal Pradesh H Himachal Pradesh public service commission अपना लोगो, ये वाला लोगो पहले थोड़ा डिफरेंट होता था, ये भी चेंज कर लिया। और साथ में अपनी साइट का जो है वेब पे जो आपका <clears throat> जो फॉर जो लेआउट है वो भी चेंज कर लिया इन्होंने। आपने देखा होगा उसमें नीचे ऑप्शन दिया इन्होंने ओल्ड वेबसाइट का भी। तो अगर आपको ये एडवर्टीज़मेंट डाउनलोड करनी है तो हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे के रखा है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आगे क्या लिखो इसमें, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस एज यूजुअल जो भी इंस्ट्रक्शंस इसमें होती है हम सभी जानते ही है। Date of determining eligibility of all candidates in respect of essential qualifications and experience, if any, etc. shall be prescribed closing date for submission of online recruitment applications. पता ही आपको क्लोजिंग डेट से पहले सब कुछ उन, उनका जो जो उन्होंने मेंशन किया हो वो उसके बारे में होना चाहिए। तो इस तरह से list of document to be uploaded, जब आप ऑनलाइन जो उसमें पोर्टल में जो भरोगे तो matriculation certificate, proof age, degree certificate along with marksheet of all years in sport, educational qualification, provisional certificates along with marksheets of all semester years, category certificate जो जो भी आपकी कैटेगरी है, S C, S T, O B C, E W S, ex serviceman, है ना, कोई भी इस तरह की आपकी कैटेगरी, तो आप उसमें पहले ही आपको पता ही है जब आप आजकल एग्जाम भरते हो तो उसमें पहले लिखा होता है अपलोड डॉक्यूमेंट्स, अपलोड डॉक्यूमेंट्स, ताकि वो आपको पहले से ही चेक कर सके कि ये क्या ये कैंडिडेट्स एलिजिबल है या नहीं है, या आपको पहले से ही रिजेक्ट करे कि आपके पास बीटेक है या नहीं है। तो आप उसमें ये सब डॉक्यूमेंट्स दिए आप भर सकते हो पहले ना। Bonafide Himachali certificate in case reserve category candidates, candidates applying for under A W S certificate होना चाहिए, S C, S T, O B C, ex service man below poverty line, जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है उनको आप जो पहले क्या कर ले अपलोड कर ले और उसके बाद आप एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो। तो हम पूरा डिटेल में इसको डिस्कस करते हैं my dear friends. Public works हमारा जो है डिपार्टमेंट है और असिस्टेंट इंजीनियर, सहायक अभियंता जिसको हम जिसको SDO भी क्या कहा जाता है, सब डिविजनल ऑफिसर, चौबीस पोस्टें इसकी है। अनरिजर्व जनरल की नौ पोस्टें इसमें, नौ पोस्टें काफ़ी ज़्यादा रहती है।
खैर उतनी भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन का, काफ़ी अच्छा मौका है, काफ़ी टाइम के बाद जब निकली हुई है तो अनरिजर्व्ड बाकी में ये पोस्ट मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कशन करके बता दिया। असेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं कि इसके लिए असेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है। तो असेंशियल क्वालिफिकेशन इसके लिए दोस्तों must possess possesses regular full time degree, full time BTech civil engineering from an institution university uh, institution university duly approved by AICTE UGC All India Council of Technical Education University Grant Commission और जो भी है AME enrolled up to ये तो ये तो दूसरी कंडीशन जो आपकी रखी हुई तो आपकी ए एम आई ई वालों के लिए रखी हुई है। बाकी आपका फुल टाइम बीटेक डिग्री होनी चाहिए तो आप एलिजिबल हो इस एग्ज़ाम को भरने के लिए। उसके बाद डिजायरेबल क्वालिफिकेशन एज यूजुअल हम पता ही है सबको, ऐसे ही knowledge of customs manners and dialects of Himachal and suitability for appointment in a particular condition. OBS है जो बोनाफाइड हिमाचली है वो कहीं भी अडॉप्ट कर सकता है अपना रहना रोना। तो my dear friends उसके बाद देखो क्या लिखा हुआ है, एलिजिबिलिटी एलिजिबिलिटी कंडीशंस, ये तो हम डिस्कस कर बैठे। How to apply, आपको अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों आपको पहले क्या करना है, eligible desirous eligible candidate must have to apply online through official website of commission. ये देखो ऑफिशियल वेबसाइट आपको दे के रखा हुआ है। Application received and through any other mode would not be accepted and will be rejected straight away. अगर आपने अभी इसको अप्लाई करना तो हम डिस्क्रिप्शन में इस वेबसाइट के लिंक को हमने इस डिस्क्रिप्शन में इसको दे के रखा हुआ है, डाउनलोड का लिंक अलग से दे के रखा हुआ है, आप वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं और आप आराम से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट है candidates should exercise due care while entering their mobile number, email IDs in the online recruitment applications for for immediate intimation with regard to their applications. ये तो आप प्रॉपरली अच्छी तरह से डाल दें ताकि आपको फ्यूचर में कमीशन को कोई भी कॉन्टैक्ट करना है तो इसके थ्रू आपको मैसेज किया जा सके कब एग्जाम है, कब क्या इंपॉर्टेंट वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन, कब एग्जाम पोस्टपोन होता है या होता है नहीं होता है। उसके बाद है दोस्तों the desire desirous and eligible candidates may visit the official website of the commission. ये already click the link apply, उसके बाद Apply Online करना होता है आपको होम पेज में, आपको पता ही है candidate will register and create. अगर आपका यूज़र आईडी पहले से बना हुआ है तो आप उसको डायरेक्टली क्या कीजिए, लॉगिन कीजिए। अगर आपका नहीं बना हो तो पहले आप क्या कीजिए, साइन अप कीजिए। डॉक्यूमेंट्स तो ऑलरेडी बाहर पोर्टल में आप अपलोड कर ही लेंगे पहले। तो उसके बाद आपके पास जो जो ऑप्शन आते जाएंगे कंटिन्यूसली उसमें आपने भरते जाना है। भरने के बाद आपको क्या करना है, जो भी मांगा होगा इसमें फोटोग्राफ वगैरह उसमें क्या करना है, आपने स्कैन करना है और स्कैन स्कून करने के बाद सिग्नेचर डालना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पोर्टल ओपन होगा एग्जामिनेशन फीस का। देखिए एग्जामिनेशन फीस की थोड़ा डिस्कशन करते हैं हम। देखिए examination fees general category including general physical disabled Orthopedically disabled, deaf and dumb, hearing impaired, economically weaker section, W F F ward of freedom fighter, ex serviceman of H P relieved from defence services on their own request before completion of normal tenure, general wards of ex serviceman of H P, dependent sons of ex serviceman of H P. तो इनके लिए सबके लिए जो एग्जामिनेशन फ़ी है 400 है दोस्तों, 400। पहले आई थिंक ये 350 होती थी, अब इन्होंने 50 रुपीज़ इंक्रीज़ कर दिए 400। उसका candidates of other states including reserve category candidates of other state 400 उनके लिए भी है दोस्तों। बाकी S C, S T, O B C जितने भी है हमारे रिजर्व कैटेगरी वाले हैं तो उनके लिए हमारे पास 100 रुपये है, जो कि ठीक है एज वेल एज उन, उनकी कैटेगरी के मुताबिक ठीक है। तो एक्स सर्विसमैन अगर एच पी के है तो who are relieved from defence after the completion of normal tenure, blind visual impaired, उनके लिए दोस्तों नो फी है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि female candidates shall be exempted, जो हमारे एच पी गवर्नमेंट ने अभी कुछ ही महीनों पहले जो अनाउंसमेंट की थी उसके अकॉर्डिंग फीमेल कैंडिडेट्स के लिए ये बिल्कुल फ्री है। तो नेक्स्ट दोस्तों, the candidate belonging to the unreserved BPL of HP category and intended to apply under WS category will be entitled for fee concession, उनको भी फी कंसेशन मिलेगा दोस्तों। मोड ऑफ पेमेंट आपका क्या है, मोड ऑफ पेमेंट ऑनलाइन है दोस्तों, debit card, internet banking, e e payment gateway as the case may be before the prescribed closing date of submission of online applications while making through e-payment gateway shall be fixed amount through debit card। तो आपको अच्छा है अपना डेबिट कार्ड निकालो और ऑनलाइन पेमेंट करो, क्या को ऑफलाइन के चक्कर में पड़ना आपने। Candidate should not be should not the payment of fee can be made by through mode of prescribed payment of fee through any other mode is neither valid or acceptable. Application submitted without prescribed fee shall not be submitted. Okay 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 guys, तो उसके बाद हम देखते हैं facilitation counter for guidance of candidates. इसमें बताया गया है कि आपको एडमिशन रिजेक्शन की कब आपका रिजेक्शन होगा, क्या होगा, कैसे होगा। तो कैटेगरी क्लेम पूरा डिटेल में बताया हुआ, आप एडवर्टीजमेंट पढ़ सकते हो कि ई डब्ल्यू एस अब एच पी है तो आपकी क्या क्या क्राइटेरिया रहना चाहिए, है ना। Benefits of under category in post of government of Himachal reserve for E W S category, है ना। ये पूरा आप उसमें डिटेल में पढ़ सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे के रखा, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट, अब इसमें आते हैं computer based test, offline test, objective और डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन, पर्सनैलिटी टेस्ट। ये तो इन पर डिपेंड करता है कि ऑनलाइन लेते हैं या ऑफलाइन लेते हैं, है ना। अगर देखिए ये कहते हैं कि if in case where the number of eligible candidates for recruitment to the post advertisement commission is inordinately large, the commission may limit shortlist the number of eligible candidates to be called for personality test by subjecting to them either computer based screening test और online screening test, descriptive Descriptive of two hours durations, marks print in the screening test are only meant to shortlist. Screening test जो भी आपके रिटन टेस्ट में एग्जामिनेशन आएंगे उसके हिसाब पर आपको कटअप मिलेगा और आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और in no way to be presumed by the candidates as being their merit and final minimum pass marks in computer based test, offline offline test जो भी होगा, ऑब्जेक्टिव डिस्क्रिप्टिव व्हाटएवर है ना। Twenty five percent of the candidates of the general category, twenty five percent आपके पास मार्क्स होगा इसमें जनरल कैटेगरी के लिए, और twenty five percent marks, twenty percent for the reserve category के लिए जो आपका पास मार्क्स होगा, आपका जो रिटर्न एग्जामिनेशन होगा इसमें, तो उसकी उसकी बात हो रही है। बाकी डिटेल में आप पढ़ सकते हो इसको एडवर्टीजमेंट। बाकी देखिए जो भी है पर्सनल डिसेबिलिटी उनके लिए थोड़ा इंस्ट्रक्शंस इसमें दे के रखी हुई है। उसके बाद है दोस्तों आगे verify and following before uploading the online application और डॉक्यूमेंट्स, ये आप पूरा देख सकते हैं कि कैसे आपने इसको डालना है। It is certified that I have check the preview of all, हाँ जो आपने लास्ट में वेरीफाई करना होता है। डिस्क्वालिफिकेशन है उसके बाद। तो दोस्तों इस तरह से एग्ज़ाम जो पैटर्न क्या रहेगा, सबसे बड़ी बात हम आपको इसमें बताते हैं। तो इसमें एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में थोड़ा, ये एडमिट कार्ड, कॉल लेटर्स, ये तो आपको पता है कि आपको जो आपने फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी डाले होंगे उसमें आपको ऑलरेडी मैसेज आएगा, जैसे आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की डाउनलोड अवेलेबल हो जाएगा जैसे साइट में एडमिट कार्ड। तो इसमें देख रहे थे कि कहाँ पे सिलेबस आपका दिया हुआ है। तो वैसे तो सिलेबस जनरली दोस्तों इनका क्या रहता है, देखो सिलेबस के बारे में मैं आपको बताता हूँ। इसमें अस्सी क्वेश्चंस आपके आते हैं टेक्निकल, टेक्निकल जैसे सिविल इंजीनियरिंग का है तो अस्सी क्वेश्चन आपको सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड आएंगे। बाकी आप कीजिए जो पता ही आपको हर स्ट्रीम में बीटेक में दस सब्जेक्ट्स जो टॉप टेन सब्जेक्ट्स रहते हैं उनसे ये मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बीटेक के, ठीक है। तो उसके बाद बीस दस क्वेश्चंस आते हैं इसमें इंडिया जीके के, including current affair, static GK whatever. और इसमें दस क्वेश्चन आते हैं आपके एच पी जीके के, again I am same thing I am saying, geography, history including current affair whatever है ना। तो दस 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 टोटल टोटल कितने हो गए सौ। और इसमें नेक्स्ट फर्दर जो क्या रहता है सौ नंबर का, वो तो फिर बात की बात है जब आपका स्क्रीनिंग रिटर्न टेस्ट क्लियर हो जाएगा, अगर आप मेरिट लिस्ट में आते हो, ठीक है, तो फिर आपको जो क्या किया किया जाएगा इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। उसमें फिर इसमें इसके नंबर कोई जोड़े नहीं जाएंगे, जो फिर से रूल अमेंडमेंट हुआ था हमने अभी न्यूज़ में सुना था। फिर उसमें वो लगी दुनिया है, पहले आपको स्क्रीन इन होना है, उसके बाद ये अलग से ही ये नंबर आपके काउंट नहीं होंगे, फिर आपके जो इंटरव्यू पर्सनैलिटी टेस्ट में जितने आप मार्क्स लेंगे उसके आधार पे आपकी मेरिट बनेगी, आपकी सिलेक्शन होगा और आप SDO बन जाओगे। तो ये आपने देखा कि अस्सी नंबर टेक्निकल एजुकेशन जो भी आपका बी बी टेक सिविल में जितने भी दस सब्जेक्ट्स मैंने आपको बताए होते हैं हर एक उसमें, खैर एक आधा बाहर से भी क्वेश्चन आ सकता है। तो दस क्वेश्चन इंडिया जीके से और दस क्वेश्चन एच पी जीके से। तो ये हमारे पास एडवर्टीजमेंट था दोस्तों।
Himachal Pradesh Public Service Commission Assistant Engineer SDO Sub Divisional Officer Public Work Department. और ये आप देख सकते हैं Ashutosh Garg I S Secretary Public Service Commission. तो ये एडवर्टाइजमेंट जो रिलीज़ हुआ था, जैसे मैंने आपको बताया, ये आज ही साइट्स में डाला हुआ इन्होंने नौ बारह दो हज़ार बीस को। बस आपने कुछ नहीं करना है, अगर आपको पीडीएफ फाइल चाहिए इसकी डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे के रखा है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इसी तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन एग्जाम से related previous year solve question paper, results और आंसर की एनालिसिस, इस तरह की वीडियोस और देखनी है तो please do subscribe and share. Thank you guys.